हेलो फ्रेंड्स, मैं सीए मोहित पुनेठा आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। जैसे कि हम सब जानते हैं कि GST पोर्टल में काफ़ी सारे बदलाव जो हैं हो रहे हैं। हम कुछ वीडियोस में डिस्कस भी कर चुके हैं कि क्या-क्या जो है इसमें चेंजेस करे गए हैं, और हमने ये भी देखा था कि अब एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर, अगर हम डैशबोर्ड GST के डैशबोर्ड को लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड में जाते हैं तो वहाँ पे एग्रीगेट एनुअल एग्रीगेट टर्नओवर जो है पैन बेसिस पे जो है वो लिमिट शो कर रहा है फॉर द फाइनेंशियल ईयर 1920। हमने डिस्कस किया था कि इसका क्या यूज है, क्यों ये डिस्प्ले किया जा रहा है, और हमने ये भी देखा था कि अगर, अगर ये हमारी टर्नओवर जो है इसके अकॉर्डिंग नहीं है तो हम इसके रिगार्डिंग जो है ग्रीवेंसेस भी रेस कर सकते हैं self service dot G S T system dot in में। अगर किसी ने वो वीडियो रेफर नहीं करी है तो इस वीडियो के लास्ट में उसका लिंक डाल दिया गया है, तो वहां पे उस वीडियो पे क्लिक करके आप वो वीडियो रेफर कर सकते हैं। आज इसमें हम देखेंगे कि किस तरीके से अगर हम अपनी GSTR 3B file नहीं करते और तो हमें क्या-क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, यहाँ पे हमारे को उसके consequencies क्या-क्या फेस आउट करने पड़ सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसकी जो टर्नओवर कैलकुलेशन की मेथडोलॉजी है उसमें जो है नॉन फाइलर के लिए, 3B के नॉन फाइलर के लिए क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो इसकी जो मेथडोलॉजी है इसमें सबसे पहले 3B एलिजिबल और लाइबल टू बी फाइल्ड के केस बताए गए हैं। इसमें जो फिफ्थ पॉइंट है वो बताया गया है for those who have not filed all the return, जहां पे जिन केसेस पे जो है पिछले पूरे 12 महीने की जो है GSTR 3B file नहीं करी उस केसेस में क्या किस तरीके से कैलकुलेशन करी जाएगी। वहां पे extra population of, extrapolation of turnover जो है किया जाएगा और उसकी कैलकुलेशन किस तरीके से रहेगी और उससे क्या प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है टैक्स पेयर के लिए। तो इसकी जो कैलकुलेशन है GST wise GSTR 3B turnover for the financial year 1920 has been extrapolated by the following formula. वो क्या फॉर्मूला यूज कर रहे हैं? Total turnover declare as per all 3B filed, जितने टाइम की 3B file की होगी फॉर द फाइनेंशियल ईयर 1920 उसकी टर्नओवर ली जाएगी, टोटल टर्नओवर, उसको डिवाइड किया जाएगा नंबर ऑफ 3B filed और उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा number of the 3B eligible और लाइबल टू बी फाइल्ड। तो जितने भी जब तक की उसकी रजिस्ट्रेशन वैलिड है उस टाइम तक के जो उसके जब तक वो लाइबल है फाइलिंग के लिए तो तब तक का पीरियड जो है कंसीडर किया जाएगा। इसको हम एग्जांपल से समझते हैं कि सपोज किसी के टर्नओवर जो है आ, उसने 10 मंथ की जो है रिटर्न फाइल करी है, लेकिन अप्रैल से लेकर जैन तक की रिटर्न उसने फाइल कर दी है, लेकिन फरवरी और मार्च की उसकी रिटर्न पेंडिंग है फॉर द फाइनेंशियल ईयर 1920, और उसका जो टोटल टर्नओवर बन रहा है वो मान लेते हैं फोर, फोर सी आर बन रहा है।
तो दस महीने का टोटल उसका चार करोड़ बन रहा है, तो दो महीने की उसकी पेंडिंग रिटर्न्स है। तो ऐसे केसेस में कैलकुलेशन किस तरीके से जो है पोर्टल करेगा, उसके चार करोड़ को डिवाइड कर देगा, डिवाइड बाय टेन कर देगा, जो दस महीने की उसकी रिटर्न फाइल्ड है, तो चालीस लाख की उसकी एवरेजली टर्नओवर आ गई पर मंथ, उसको इंटू मल्टीप्लाई कर देगा नंबर ऑफ एलिजिबल एलिजिबल और लाइबल टू बी फाइल्ड, जो कि हम मान के चलते हैं कि वो जो है बारह मंथ तक पूरे लाइबल था, तो इंटू ट्वेल्व कर देगा। तो हमारे इसके हिसाब से जो है टर्नओवर उसकी जो है चार पॉइंट आठ करोड़ ही बन रही है इसकी कैलकुलेशन के हिसाब से। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि जो है टर्नओवर एक्चुअल में मोर देन फाइव करोड़ हो। जैसे कि हम सब जानते हैं कि मोर देन फाइव करोड़ के केस में जो Due date जो है वो ट्वेंटी ऑफ नेक्स्ट मंथ होती है, और अगर लेस देन फाइव करोड़ है तो उसमें कैटेगरी ए स्टेट की जो टर्न जो Due date है वो twenty second of the next month होती है, और कैटेगरी बी स्टेट की जो है वो twenty fourth of the next month होती है। तो ऐसे केसेस में जो यहाँ पे कैलकुलेशन होगी नॉन फाइलर के केस में वो वेरी कर सकती है एक्चुअल से। एक्चुअल में हो सकता है कि मोर देन फाइव करोड़ हो गई हो for the for the month of, अगर हम पूरे साल की मिला के चलें और फरवरी और मार्च की जो फाइल नहीं करी है उसकी टर्नओवर भी इंक्लूड करें तो फाइव करोड़ से एक्सीड एक्चुअल में हो चुकी हो, लेकिन यहाँ पोर्टल के हिसाब से वो लेस देन फाइव करोड़ दिखाएगा। और बात यह है कि वाइस वर्सा केस भी हो सकता है कि उसकी टर्नओवर जो है वो एक्चुअल में जो है पांच करोड़ से कम हो, हो सकता है उसकी सेल बाद में कम हुई हो, लेकिन कैलकुलेशन के हिसाब से जो है उसकी टर्नओवर जो है मोर देन फाइव करोड़ हो। तो ऐसे ऐसे केस में क्या होगा, मोर देन फाइव करोड़ के हिसाब से जो है फाइनेंशियल ईयर वो मेन स्क्रीन में दिखाएगा, मेन स्क्रीन में यहाँ वो दिखाएगा मोर देन फाइव करोड़ यहाँ पे आ, आ, दिखाएगा, और वो Late fees भी लेगा मोर देन फाइव करोड़ के हिसाब से। फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन ट्वेंटी के यहाँ पे दिखा देगा फाइव करोड़ से ज्यादा, और Late fees भी वहां से कंसिडर करेगा। लेकिन जो एक्चुअल जो टर्नओवर उसकी निकलेगी वो लेस देन फाइव ईयर हो सकती है, तो उसकी Due date जो है एक्चुअल में जो उसकी होनी चाहिए थी वो बाईस या चौबीस हो सकती है एज पर द केस में भी, जो भी उसका प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस है उसके हिसाब से जिस स्टेट पे भी है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है three B three B non filer के केस में कि उसको जो है उसकी जो Late fees है वो बढ़ सकती है। अगर केस जो है जो हमने सेकंड पार्ट में केस लिया जहाँ पे उसकी टर्नओवर जो है वो वेरी करेगी एक्चुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट से, दोनों केस में एक्चुअल में वेरी करेगी, चाहे वो एक्चुअल में ज्यादा हो या फिर जो कैलकुलेशन के हिसाब से कम हो, या फिर कैलकुलेशन के हिसाब से ज्यादा हो एक्चुअल में कम हो, तो कोई भी केस हो सकता है दोनों में से। तो यहाँ पे जो है नॉन फाइलर के लिए इश्यू आ सकता है। तो हमें इस पॉइंट को जो है फिफ्थ पॉइंट को जो है इनके मेथडोलॉजी जो है इसके फिफ्थ पॉइंट को ध्यान में रखना है और अपनी थ्री बी जो है टाइमली फाइल करनी है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लगा डिस्कशन के रिगार्डिंग, तो हम मैंने आपके साथ इसको शेयर किया। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल देन बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।
होप आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Notification बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही नया अपडेट डालें आपको वो इमीडिएटली मिल जाए। Thanks for watching.